Welcome back clean news. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप एमपी के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज का लाइक एम तीन हजार है, उम्मीद करते हैं कि आप इसे पूरा करेंगे। आइआइटी इंदौर में प्रवेश मिलने के बाद ये दस्तावेज करने होंगे जमा। आइआइटी इंदौर में प्रवेश मिलने के बाद विद्यार्थियों को आवेदन फॉर्म संस्थान में जमा करना होगा। इसके लिए संस्थान ने विद्यार्थियों को आवेदन के साथ में जमा किए जाने वाले दस्तावेजों की जानकारी दी है। उन्हें सौ रुपए के शपथ पत्र बनवाना होगा, जिसमें विद्यार्थियों को बताना होगा कि उन्होंने प्रवेश लेने के लिए दिए सभी दस्तावेज सही दिए हैं और इनमें किसी भी तरह की कोई गलत जानकारी नहीं है। इसके साथ ही फोटो, जन्म प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र, माता पिता की आय का प्रमाण पत्र, पीडब्ल्यूडी का प्रमाण पत्र, हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी की मार्कशीट, काउंसलिंग के बाद मिलने वाला अलॉटमेंट, माइग्रेशन प्रमाण पत्र, फीस रसीद, मेडिकल फिटनेस प्रमाण पत्र, एंटी रैगिंग कमेटी के नियमों का पालन करने के लिए शपथ पत्र, इंटरनेट यूजेस पॉलिसी, डाइनिंग नियम का पालन करने के लिए शपथ पत्र, लाइब्रेरी मेंबरशिप फॉर्म, सुरक्षा से संबंधित नियमों का पालन करने के लिए शपथ पत्र देना होगा। सब्सिडी पर ड्रिप एवं स्प्रिंकलर सेट लेने हेतु आवेदन करें। खेतों में किसानों को सिंचाई के संसाधन उपलब्ध कराने और पानी की बचत के लिए सरकार द्वारा प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना चलाई जा रही है। इस योजना के तहत किसानों को सब्सिडी पर सिंचाई यंत्र उपलब्ध कराए जाते हैं। मध्य प्रदेश के उद्यानिकी विभाग समय समय पर किसानों को विभिन्न प्रकार के सिंचाई यंत्र उपलब्ध कराने के लिए आवेदन आमंत्रित करता है। पिछले माह राज्य में चुनाव के कारण कृषि सिंचाई यंत्रों का आवेदन रोक दिया गया था। चुनाव के बाद फिर से किसानों को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत सिंचाई यंत्र सब्सिडी पर उपलब्ध कराए जा रहे हैं। एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं देने जा रहा है कमलापति स्टेशन, आम आदमी के लिए कितना महंगा होगा? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 नवंबर को भोपाल में रानी कमलापति रेलवे स्टेशन का उद्घाटन किया। इस स्टेशन का नाम पहले हबीबगंज रेलवे स्टेशन था, जिसे बदलकर अब रानी कमलापति कर दिया गया। इसे पीपीपी मॉडल पर एयरपोर्ट जैसी वर्ल्ड क्लास सुविधाओं के साथ तैयार किया गया है। हबीबगंज स्टेशन का रीडेवलपमेंट जर्मनी के हेडलबर्ग रेलवे स्टेशन की तर्ज पर किया गया। एमपी में कोरोना के सभी प्रतिबंध खत्म, शादी ब्याह में जितने मर्जी उतने बुला सकेंगे मेहमान। एमपी के लोगों के लिए आज एक अच्छी खबर आई है। मध्य प्रदेश में कोरोना के कारण लगे सभी प्रतिबंध खत्म कर दिए गए, जिसके निर्देश खुद सीएम शिवराज ने दिए। अभी तक ये 300 लोगों को ही एक जगह बुलाने की अनुमति थी, अब कितने भी मेहमान बुला सकते हैं। इसके साथ ही मेलों पर लगी रोक भी हट जाएगी। वहीं नाइट कर्फ्यू भी नहीं रहेगा। इसके अलावा cinema hall, swimming pool, gym, योग सेंटर, रेस्टोरेंट, क्लब अब 100% क्षमता से खुल सकेंगे। उनतीस नवंबर से होगी धान की खरीदी, तैयारी पूरी, इस साल नए रिकॉर्ड की तैयारी में एमपी। मध्य प्रदेश एक और रिकॉर्ड करने की तैयारी में है। दरअसल मध्य प्रदेश में धान की खरीदी शुरू की जानी है। वहीं माना जा रहा है कि इस बार धान खरीदी में मध्य प्रदेश अपना ही पिछला रिकॉर्ड तोड़ देगा। दरअसल सरकार ने समर्थन मूल्य पर 45 लाख टन से ज्यादा धान खरीदी की तैयारी कर ली है। उनतीस नवंबर को उन्नीस सौ चालीस रुपए प्रति क्विंटल की दर से खरीदी की जाएगी।
आज और कल का अलर्ट जारी, ग्वालियर, उज्जैन समेत इन चौदह जिलों में बारिश की संभावना। मध्य प्रदेश में सर्दी के मौसम में मौसम विभाग ने आगामी दो दिनों का वेदर अलर्ट जारी कर दिया। अठारह व उन्नीस नवंबर को ग्वालियर, उज्जैन, धार समेत पश्चिमी मध्य प्रदेश के चौदह जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। हालाँकि राजधानी भोपाल समेत अन्य जिलों में मौसम का अलग ही रंग देखने को मिल रहा है। दो साल बाद होगी भाजपा मध्य प्रदेश कार्य समिति की बैठक। मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक 26 नवंबर को होगी। लगभग दो साल बाद सभी की मौजूदगी में प्रत्यक्ष तौर पर यह बैठक होगी। इससे पहले राजगढ़ और उज्जैन में भाजपा के प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक हुई थी। इस एक दिवसीय बैठक में चार सत्र होंगे। लंबे समय से कोरोना महामारी के कारण प्रदेश कार्य समिति की बैठक वर्चुअल हो रही थी। भोपाल इंदौर मेट्रो का काम अब तेज गति से, आई भूमि पूजन की घड़ी। शिवराज सरकार के dream project Bhopal Indore metro का काम अब तेज गति से होगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 19 नवंबर शुक्रवार को भोपाल में मेट्रो स्टेशन के लिए भूमि पूजन करेंगे। कार्यक्रम एम्स के पास प्रस्तावित है। वहीं इंदौर में मेट्रो के आगामी कार्य का भूमि पूजन 26 नवंबर को होगा। नगरीय विभाग विकास ने दोनों शहरों में मेट्रो के अंतर्गत प्रायोरिटी कॉरिडोर बनाने के टेंडर जारी कर दिए हैं। एमपी में बकाया बिजली बिल के भुगतान की समाधान योजना लागू, 15 दिसंबर तक करें आवेदन। इकतीस अगस्त 2020 तक के बिजली बिल की मूल बकाया राशि को एक मुश्त या किश्तों में जमा कराने वाली समाधान योजना लागू कर दी गई। ऐसे बयादार उपभोक्ता 15 दिसंबर तक आवेदन कर सकते हैं। बकाया मूल राशि का 60 प्रतिशत एक मुश्त भुगतान करने पर 100 प्रतिशत अधिभार खत्म होगा और 40 प्रतिशत राशि माफ होगी। दिसंबर तक घर घर पहुंचेगा नर्मदा जल। नर्मदा का जल लोगों के लिए घर घर पहुँचाने के लिए इन दिनों प्रशासन जुटा हुआ है। इसके तहत नर्मदा जल प्रदाय योजना में जिले के भेड़ाघाट, पाटन, मझौली और कटंगी में दिसंबर माह के अंत तक और दो नगरीय निकायों सिहोरा और पनागर में मार्च माह के अंत तक घर घर नर्मदा जल पहुँचने लगेगा। ये जानकारी कलेक्टर कर्मवीर शर्मा की अध्यक्षता में नर्मदा जल प्रदाय योजना के तहत अभी तक हुए कार्यों की समीक्षा बैठक में दी। उज्जैन फतेहाबाद मार्ग पर चली काशी महाकाल एक्सप्रेस। उज्जैन फतेहाबाद रेल मार्ग का लोकार्पण होने के बाद रेलवे ने इस मार्ग पर ट्रेन का संचालन शुरू कर दिया है। मंगलवार को प्रयागराज एक्सप्रेस को इसी मार्ग से इंदौर भेजा गया। वहीं वापसी में भी इसी ट्रेन में मार्ग से उज्जैन पहुँची। इसके अलावा चार मेमू ट्रेन भी चलाई गई। बुधवार को काशी महाकाल एक्सप्रेस भी इसी मार्ग से चलाई गई। बता दें कि ढाई सौ करोड़ रुपए की लागत से उज्जैन फतेहाबाद रेल मार्ग का गेज परिवर्तन किया गया। इस मार्ग का वर्चुअल लोकार्पण सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। रेलवे के रिटायरिंग रूम में मिलेगी थ्री स्टार होटल जैसी सुविधा। रेलवे यात्रियों की सुविधाओं को चरणबद्ध पटरी पर लाया जा रहा है। पुराने नवंबर से ट्रेन का परिचालन और यात्रा पर तीस फीसदी किराया तो पहले से ही कम किया जा चुका है। अब रेलवे इस माह के अंत में रिटायरिंग रूम की सुविधा देने की तैयारी में है। थ्री स्टार सुविधा के साथ रिटायरिंग रूम नवंबर के आखिर में यात्रियों के लिए खोल दिया जाएगा। डेढ़ साल पहले ये सुविधा शुरू होनी थी, लेकिन बीच में कोरोना के कारण रेलवे की सभी सुविधाओं को बंद करना पड़ा।
बीजेपी के तैयार हो रहे दुर्ग को भेदने की कोशिश, कमलनाथ ने 24 नवंबर को बुलाई बड़ी बैठक। मध्य प्रदेश कांग्रेस प्रमुख और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने एमपी पॉलिटिक्स और आगामी पंचायत चुनाव की रणनीति बनाने के लिए पार्टी के विधायकों और अनुसूचित जनजाति के अन्य नेताओं को 24 नवंबर को राज्य की राजधानी में एक बैठक के लिए बुलाया। पार्टी के एक प्रवक्ता ने कहा कि राज्य में आगामी ग्राम पंचायत चुनाव के लिए पार्टी की तैयारी के मद्देनजर 22 जिलों के सभी नवासी आदिवासी बहुल प्रखंडों के नेता और कार्यकर्ता बैठक में मौजूद होंगे। तेईस लाख बिजली उपभोक्ताओं को मिलेगा बड़ा लाभ, बिल की राशि होगी माफ। मध्य प्रदेश में बिजली उपभोक्ताओं को बड़ी राहत देने की तैयारी की जा रही है। समाधान योजना के तहत तेईस लाख उपभोक्ता के आठ सौ अड़तालीस करोड़ रुपए माफ किए जाएंगे। इस मामले में सरकार द्वारा दिशा निर्देश जारी किए जा चुके हैं। दरअसल कोरोना काल के दौरान आर्थिक परेशानी के कारण बिजली भुगतान द्वारा बिजली बिल जमा नहीं किया गया, जिसके बाद घरेलू कनेक्शन के तेईस लाख उपभोक्ता को समाधान योजना में शामिल किया गया है। अब एक किलोवाट तक के घरेलू कनेक्शन इन उपभोक्ताओं को सात परसेंट छूट के रूप में बिल माफ किया जाएगा। जैसे अचानक शुरू हुई थी अमृतसर उड़ान, वैसे ही हो गई बंद। एयर इंडिया द्वारा पिछले माह अचानक शुरू की गई इंदौर अमृतसर उड़ान को अचानक ही बंद कर दिया गया। बताया जा रहा है कि विमान की कमी से इस उड़ान को बंद किया गया। इससे पहले एयर इंडिया ने घोषणा के बाद भी शारजाह उड़ान को इसी विमान की कमी के कारण शुरू नहीं किया था। वहीं जो पहले बुकिंग कर चुके हैं उन्हें रिफंड का विकल्प मिलेगा, लेकिन इस उड़ान को बंद कर देना समझ से परे है, क्योंकि सीधी उड़ान की लंबे समय से मांग चल रही थी। कोरोना को लेकर सरकार का बड़ा फैसला, जल्द जारी होंगे आदेश। कोरोना के लगातार कम होते संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार बड़ी राहत देने जा रही है। अब किसी भी कार्यक्रम में कोरोना संबंधी पाबंदियां पूरी तरह से समाप्त हो जाएंगी। राज्य सरकार जल्द इसे लेकर आदेश जारी करेगी। बेहतर वैक्सीकरण और संयम के चलते मध्य प्रदेश में कोरोना पर लगभग विजय प्राप्त कर ली है। विशेषज्ञों की तमाम भविष्यवाणियों के उलट मध्य प्रदेश में लोगों की दृढ़ इच्छा शक्ति और सरकार की कार्यप्रणाली ने प्रदेश में तीसरी लहर नहीं आने दी। ऐसे में अब राज्य सरकार ने फैसला किया है कि कोरोना को देखते हुए लगाई गई तमाम पाबंदियां समाप्त कर दी जाएंगी। महात्मा गांधी टिप्पणी पर फंसी कंगना, कांग्रेस ने की पद्मश्री वापस लेने की मांग, जलाया पुतला। विवादित बयानों को लेकर चर्चा में रहने वाली फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत द्वारा महात्मा गांधी पर की गई टिप्पणी के बाद विवाद खड़ा हो गया। कंगना द्वारा की गई टिप्पणी के बाद कांग्रेस आक्रोशित है और सड़कों पर प्रदर्शन कर रही है। कांग्रेस ने कंगना का पुतला जलाते हुए पद्मश्री वापस लेने की मांग की है। फिल्म अभिनेत्री पद्मश्री कंगना रनौत का विवादों से पुराना नाता है। पिछले दिनों उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली आजादी को भीख बताने वाली कंगना रनौत ने एक और विवादित बयान दे दिया है। इस बार कंगना ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के खिलाफ टिप्पणी की है। कर्मचारियों को नए साल पर मिलेगी खुशखबरी, सैलरी बढ़ने के साथ हो सकते हैं बड़े ऐलान। कर्मचारियों के लिए खुशखबरी है। फेस्टिवल सीजन की तरह केंद्र सरकार नए साल पर भी अपने कर्मचारियों को तोहफा दे सकती है। बता दें कि इससे पहले दिवाली पर्व पर केंद्र सरकार ने कर्मचारियों का डीए तीन परसेंट बढ़ा दिया था। अब खबर सामने आ रही है कि सरकार एक बार फिर कर्मचारियों को खुश करने के लिए जनवरी 2022 की शुरुआत में हाउस रेंट अलाउंस बढ़ाने की घोषणा कर सकती है।
किसानों के लिए खुशखबरी, दसवीं किस्त में चार हजार रुपए के साथ मिलेंगे ये फायदे। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों के खाते में जल्दी अगली किस्त के पैसे आने वाले हैं। माना जा रहा है कि दसवीं किस्त का इंतजार कर रहे किसानों के खाते में पंद्रह दिसंबर तक पैसे अकाउंट में आ जाएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो मोदी सरकार किसानों को मिलने वाली सुविधा को डबल करने पर विचार कर रही है। अगर ऐसा होता है तो किसानों को दो हजार रुपए की जगह चार हजार रुपए मिल सकते हैं। अच्छी खबर, अब हवाई यात्रियों को घरेलू उड़ानों में फिर मिलेगा खाना, एयरलाइन कंपनीज को मिली मंजूरी। देश में हवाई यात्रा करने वालों के लिए अच्छी खबर है, अब घरेलू हवाई सफर के दौरान एयरलाइन कंपनीज यात्रियों को फिर से खाना उपलब्ध करा सकेगी। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने आज सभी एयरलाइंस को बिना किसी प्रतिबंध के उड़ानों में खाने पीने की व्यवस्था को बहाल करने की अनुमति दी, यानी अब घरेलू उड़ानों में खान पान की व्यवस्था फिर से शुरू हो जाएगी। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने कहा कि कोविड प्रोटोकॉल के पालन से कोरोना संक्रमण के मामलों में कमी आई है। इस वजह से ये निर्णय लिया गया है कि एयरलाइन कंपनीज अब घरेलू उड़ानों में यात्रियों को किसी तरह की रोक के बिना खाना दे सकती हैं। इस नियम की वजह से अटके एमपी के चार दशमलव पचास लाख पेंशनर्स की पेंशन, पेंशनर्स की बड़ी मांग। मध्य प्रदेश के चार दशमलव पचास लाख पेंशनर्स के महंगाई भत्ते पर मामला अभी अटका हुआ है, जिसके बाद मध्य प्रदेश के पेंशनर्स ने बड़ा कदम उठाया है। दरअसल धारा उनचास को हटाने की मांग करते हुए राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा को ज्ञापन सौंपा। दरअसल मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ राज्य पुनर्गठन राज्य की धारा उनचास की वजह से मध्य प्रदेश के चार दशमलव पचास लाख जबकि छत्तीसगढ़ के एक लाख से अधिक पेंशनर्स की पेंशन अटकी हुई है। पांच सौ रुपए से खुलवा सकते हैं इंडियन पोस्ट की पीपीएफ योजना में अपना खाता। अगर आप नौकरी पेशा व्यक्ति हैं तो आपको रिटायरमेंट के बाद पेंशन सुविधा का लाभ हासिल होता है, लेकिन असंगठित क्षेत्र के कामगारों को इस तरह की किसी सुविधा का लाभ नहीं मिल पाता। बुढ़ापे या रिटायरमेंट के बाद हमें अपने खर्चों को बेहतर तरीके से मैनेज करने के लिए पेंशन की जरूरत पड़ती है। पेंशन का लाभ न मिलने के कारण असंगठित क्षेत्र के कामगारों को रिटायरमेंट या बुढ़ापे के वक्त अपने रोजाना खर्चों को मैनेज करने में दिक्कतें आती हैं। आप पोस्ट ऑफिस की पब्लिक प्रोविडेंट फंड स्कीम के तहत सालाना कम से कम पाँच सौ रुपए से अपना निवेश शुरू कर सकते हैं। वहीं इस स्कीम में निवेश की अधिकतम राशि डेढ़ लाख रुपए है। पोस्ट ऑफिस की इस योजना में जमाकर्ता आयकर अधिनियम की धारा एटीसी के तहत कटौती के लिए भी पात्र होते हैं। चांदी लुढ़की, नहीं बदली सोने की कीमत। सोने चांदी की कीमतों में जारी उतार चढ़ाव के बीच बुधवार को गुड रिटर्न्स वेबसाइट ने सोने चांदी की कीमतें जारी कर दी। वेबसाइट के मुताबिक बुधवार सुबह सोने की कीमत में कोई बदलाव नहीं दिखा। वहीं चांदी की कीमत में गिरावट देखी गई। चांदी चार सौ रुपये प्रति किलोग्राम की गिरावट पर ट्रेंड कर रही है। फिर बढ़े कोरोना के केस, एक की मौत, एक्टिव केस सतहत्तर पहुंचा। सीएम ने कही बड़ी बात। मध्य प्रदेश में कोरोना की स्थिति स्थिर है। प्रदेश में हर दिन कोरोना के केस सामने आ रहे हैं। पंद्रह नवंबर को आठ नए मरीजों की पुष्टि होने के बाद अब चार नए मामले सामने आए हैं। भोपाल, इंदौर में एक एक मरीजों की पुष्टि हुई। इसके अलावा इंदौर में एक वृद्ध की कोरोना संक्रमण से मौत हुई। वहीं प्रदेश में एक्टिव केसेस की संख्या सतहत्तर पहुंच गई। हालांकि राहत की बात यह है कि जितने मरीज संक्रमित हो रहे हैं उतने ही स्वस्थ होकर अपने घर वापस लौट रहे हैं।
एमपी में पंचायत चुनाव जल्द, राज्य मंत्री बृजेंद्र सिंह यादव की जी मीडिया से खास बातचीत। एमपी में पंचायत चुनाव का ऐलान जल्द हो सकता है। इसके बाबत सीएम शिवराज सिंह ने अपने मंत्रियों को इसकी ज़िम्मेदारी भी दे दी है। हाल ही में सीएम ने पंचायत चुनाव को लेकर एक बैठक की थी, जिसमें उन्होंने विभागीय मंत्रियों को पंचायत और निकाय चुनाव की ज़िम्मेदारी सौंपी थी। पंचायत चुनाव के मामले पर शिवराज सरकार के राज्य मंत्री बृजेंद्र सिंह यादव ने जी मीडिया से खास बातचीत में कहा कि सरकार की मंशा यही है कि जल्द पंचायत और नगरीय निकाय चुनाव करवाए जाएँ। हम रोज ऐसे ही न्यूज़ लाते रहेंगे। आपने अभी तक Clean News MP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।